महराश्ट में शिवसेना कॉंग्रेस और NCP की गठ बंदन सरकार बन चुकी है और उद्दव ठाकरे को मुखी मंतरी बनाया गया है खबरों की माने तो इस तरह का प्रस्ताव शिवसेना की और से बीजेपी के कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़ा को दिया गया था लेकिन भाजपा का शेश नित्रत्व इसके लिए तयान नहीं था यहाँ तक ही गठ गरी के नाम पर संग नेभी सहमती चताई थी बता दे कि वधान सबाद चुनाओ के बाद भाजपा शिवसेना गठ बंदन को मिली जीत के बाद शिवसेना मुख्यमंदरी पद के लिए अड़ गई थी जिसके बाद भाजपा ने नितन गड़करी को उद्दव को मनाने का जम्मा सौपा था गड़करी के उद्व ठाकरे से बाद सहमती बनी थी कि यदि बीजेपी गड़करी को मुख्यमंदरी बनाने के लिए राजी हो जाती है तो शिवसेना आदित ठाकरे को उप मुख्यमंदरी का पद दे कर अपनी शथ छोड़ देगी इसके बाद गड़करी ने नागपूर पहचकर आरेसेस प्रमक मोहन भागवत से बात की थी इसके बदलाव के लिए राजी हो गए बताया जाता है कि उन्होंने कहा कि देवेंदर नितिन दोनों ही उनके प्रिये और संग के स्वयम सेवक है ऐसे मेदी पहले 5 साल देवेंदर फर्णवीस को मौका मिला तो अब अगर नितिन गड़करी को मुख्यमंतरी बनाया जाता है तो आरेसेस को कोई अतराज नहीं होगा संग से सहमती मिलने के बाद ये प्रस्ताव जेपी नड़ा को भीजा गया था जिसे उन्होंने भाचपाद्यक्ष अमित शाह के सामने रखा फिर शाह और प्रधान मंतरी मोदी ने चर्चा तरक गया कि शिव सेना के किसी भी दबाव के आगे जुकना ठीक नहीं है उनका माना था कि मोदी मंतरी बदलने का अर्थ शिव सेना के दबाव के आगे जुकना होगा जिससे राज़रे तक संदेश ठीक नहीं जाएगा क्योंकि विदान सबा चुनाओ देवेंद्र फर्नविस को दोबारा मोदी मंतरी बनाया जाने के नाम पर लड़ा गया था नेताओं की मौजूद्गी में प्रधान मंतरी वभाजपा देश ने देवेंद्र फर्नविस को मुगी मंतरी बनाने के नाम पर वोट मांगे तो शिव सेना की और से कोई आपती नहीं जताए गई थी ऐसे में शिव सेना की कोई शर्त नहीं मानी जाएगी subscribe our channel and press the bell icon for more updates